rohingya मुस्लिमों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में एक केस चल रहा है जिसके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। रोहिंग्या मुस्लिम के पक्षधर वकीलों का कहना है कि उन्हें भारत में शरणार्थी का दर्जा दिया जाना चाहिए, लेकिन इस पर केंद्र सरकार ने अपना बहुत ही कड़ा रुख दिया है। केंद्र सरकार का कहना है हम किसी भी तरह से रोहिंग्या मुस्लिमों को भारत में ना तो बसने देंगे और ना ही किसी भी तरह का शरणार्थी का दर्जा देंगे। उन्होंने इस पर आगे बढ़ते हुए यह भी बताया कि जो भी मुस्लिम अलग अलग स्टेट्स में इन्फिल्ट्रेट कर रहे हैं उन पर कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी, क्योंकि ये लोग किसी भी तरह की परमिशन को लेकर नहीं आए हैं। इसके बाद केंद्र सरकार यह भी कहती है कि हिरासत में जो रोहिंग्या लिए गए हैं उनको भी नहीं छोड़ा जाएगा, उन पर भी कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा भारत सरकार के वकील ने इस बात को भी क्लियर किया कि संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार आयोग द्वारा जो आईडी कार्ड दिया गया है रोहिंग्या मुस्लिमों को, उसको भी हम वैध नहीं मानते हैं, वो भी हमारे किसी कानूनी मान्यताओं के हिसाब से उन्हें शरणार्थी का दर्जा नहीं देती है। रोहिंग्या मुस्लिमों के ऊपर भारत सरकार के इस कड़े रुख पर आपका क्या विचार है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। कल मिलता हूं सरकार से जुड़ी हुई एक नई अपडेट के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे साथ बने रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।